नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ पे। नर्सिंग भर्ती 2018 की विभिन्न समस्याओं को लेकर निदेशक अराजपत्रित मुकुल जी शर्मा से आज मुलाकात की। क्या कुछ यहाँ पर खास रहा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, राजस्थान नर्सेज भर्ती 2018 संघर्ष समिति ने आज दिनांक 22 नवंबर 2021 को निदेशक महोदय से मिलकर उनको ज्ञापन सौंपा। जैसा कि आप देख सकते हैं, नर्सेज भर्ती 2018 की स्थगित की गई ऑनलाइन चॉइस ऑप्शन सूची को बहाल करने, भर्ती में प्रभावित नर्सिंग कर्मियों की परीक्षा गणना उनतीस अप्रैल से करने की मांग को लेकर यहाँ पर ज्ञापन दिया है। इन्होंने निवेदन किया है कि नर्सेज भर्ती में चयनित लगभग 12,000 नर्स ग्रेड द्वितीय और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता की ऑनलाइन काउंसलिंग सूची 30 जुलाई 2021 को जारी की गई थी, जिसको 2 अगस्त को अपरिहार्य कारणों से कोरोना की तीसरी लहर व भीषण वर्षा के कारण स्थगित कर दिया था। महोदय, वर्तमान में स्थिति अनुकूल हो चुकी है, इसलिए निवेदन है कि नर्सेज भर्ती 2018 की ऑनलाइन काउंसलिंग सूची जारी कर मूल पदस्थापन जारी किया जाए। इसी बीच निदेशालय द्वारा 323 नर्सेज को 17 सितंबर 2021 को नियुक्ति दी, लेकिन आज दिनांक तक वेतन आहरण नहीं किया गया। अतः उक्त कर्मियों का वेतन आहरण करवाने के दिशा निर्देश जारी करें। साथ ही इन्होंने निवेदन किया कि नर्सेज भर्ती 2018 में कोरोना काल के समय 108 एम्बुलेंस सेवा से नियमित हुए कर्मचारियों को नियुक्ति स्थान की जगह पूर्व स्थान पर कार्य करते हुए अस्थायी निर्देश यहाँ पर जारी किए थे, जिसको आज दिनांक तक बहाल नहीं किया गया। अतः निवेदन है कि उक्त कर्मचारियों को विभाग द्वारा आवंटित नवनियुक्त स्थान पर भेजने का कष्ट कराएं। साथ ही चिकित्सा विभाग में नर्सेज कर्मियों के स्थानांतरण के कारण प्रदेश के विभिन्न जिलों में नवनियुक्त कर्मचारियों के रिक्त पद न होने की वजह से वेतन भुगतान को लेकर समस्या आ रही है, जिसका तुरंत प्रभाव से समाधान किया जाए। सदैव आपके आभारी रहेंगे। प्रदेश संयोजक द्वारा ये हस्ताक्षरों से आज यहाँ पर निदेशक महोदय को ज्ञापन दिया गया। नर्सिंग भर्ती 2018 की ऑनलाइन काउंसलिंग सूची जारी करने, वेतन संबंधी समस्या, 108 एम्बुलेंस कर्मचारियों को उनके मूल पदस्थापन स्थान पर भेजने, साथ ही कोविड के कारण जो संविदा कर्मचारी के जो नियुक्ति तिथि में जो डिफरेंस है उसको जॉइनिंग डेट उनतीस अप्रैल करने की मांग को लेकर आप आज यहाँ पर ज्ञापन सौंपा है और जल्द से जल्द यहाँ पर सकारात्मक आश्वासन दिए कि जल्द ही ये जो है जो लिस्ट है वो यहाँ पर आउट की जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना न भूलें। आपके अपने यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।